हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कैसे हम तीन सेकंड के अंदर किसी का भी percentage निकाल सकते हैं। ये एक बहुत बड़ा मुद्दा होता है बच्चों के लिए, तो उसके लिए बहुत ही शॉर्ट और आसान ट्रिक जो मैं आज आपके लिए लाया हूँ, विद इन थ्री सेकेंड आपका आंसर आ जाएगा। तो इसमें क्या करना होता है कि जब भी आपको किसी का percentage निकालना है, जैसे यहाँ चालीस का तीस परसेंट आपको निकालना है, तो आपको सिंपली क्या करना है, तीस और चालीस की मल्टीप्लाई करनी है। तीस और चालीस की मल्टीप्लाई करने के बाद जो आएगा उसके दो अंकों के पीछे से, मतलब इकाई अंक की तरफ से दो अंकों के बाद दशमलव लगा देना है, तो आपका आंसर आ जाएगा बारह। तो तीस परसेंट ऑफ चालीस इज़ बारह। तो तीन चौक बारह भी आप ऐसे कह सकते हैं, लेकिन हमें दो अंक पीछे के ख़त्म करने होते हैं, तो ये सबसे बढ़िया तरीका होता है किसी भी मल्टीप्लाई करने का। तो यहाँ ऑलरेडी दो जीरो है, दो जीरो हटानी है, तो इसलिए हम डायरेक्टली तीन चौक बारह भी इसको कह सकते हैं। लेकिन जो हमने ये तरीका सीखा है ये हर एक में अप्लाई होगा, तो इसलिए आसान होता है। नेक्स्ट टाइप ले लेते हैं। अब हमने ये क्वेश्चन लिया जिसमें ट्वेंटी परसेंट ऑफ सिक्सटी, आसान सी एक वैल्यू ली है, तो इसमें भी मुझे पता है दो जीरो है तो छः दूनी बारह हमारा आंसर आ जाएगा। नहीं तो आप ट्रेडिशनल वे में करते तो लेंदी पड़ता है। बाकी क्या है, दो छक्के बारह सौ, और हमें पता है कि दो अंकों के बाद दशमलव आएगा, तो सिर्फ ये वैल्यू बच जाएगी, पीछे दशमलव के पीछे जीरो का कोई महत्व नहीं होता है, तो हमारा आंसर बारह आ जाएगा। ऐसी वैल्यूज़ लेते हैं जिसमें पीछे जीरो नहीं आता है। इकतीस परसेंट ऑफ एटी टू, अब हमें thirty one percent of eighty two निकालना है, तो आप लोगों को क्या करना है, थर्टी वन और एटी टू की मल्टीप्लाई करना है। दो अंकों की दो अंकों में मल्टीप्लिकेशन मैं आप लोगों को पहले भी सिखा चुका हूँ, मेरी प्रीवियस वीडियोस में आप देख सकते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दूंगा, आप चाहें तो वहाँ से देख सकते हैं, और मैं थोड़ा सा उसको रिवाइज भी कर देता हूँ। इसकी मल्टीप्लाई इसमें होती है दो एकम दो, बीच में क्रॉस मल्टीप्लाई होके ऐड होता है, तीन दूनी छः और आठ चौदह, वन कैरी हो जाएगा। फिर इसकी मल्टीप्लाई इसमें होती है आठ तीन चौबीस और एक पच्चीस, और ये आ गया पच्चीस सौ बयालीस। ये जब आप प्रैक्टिस करेंगे तो विद इन वन सेकेंड आपको मल्टीप्लिकेशन आ जाएगा, और हमें पता है दो अंकों के बाद हमें दशमलव लगाना है, तो आपका आंसर आएगा पच्चीस पॉइंट चार दो। ये आपका आंसर होगा जो कि आप बहुत आसानी से निकाल सकते हैं। ये देखिए एक एग्जाम्पल और लिया है जिससे कि आपको ज़्यादा अच्छे से क्लियर हो जाए। तो थर्टी टू इंटू नाइन्टी थ्री, हमें पता है तीन दूनी छः, तीन तीन नौ और दूनी अट्ठारह और नौ सत्ताईस, दो नौ तीन सत्ताईस और दो उनतीस, तो आंसर आया टू नाइन सेवन सिक्स मल्टीप्लिकेशन के बाद। लेकिन हमें पता है दो अंकों के बाद पॉइंट लगाना है, तो आंसर हो जाएगा ट्वेंटी नाइन पॉइंट सेवन सिक्स। तो इस तरीके से आप किसी भी नंबर का मल्टीप्लिकेशन करके उसका percentage निकाल सकते हैं विद इन थ्री सेकेंड। तो thirty two percent of ninety three is twenty nine point seven six. तो ये वो वैल्यूज़ ली जिनका percentage निकालने में बहुत ज़्यादा टाइम हमें लगता है, तो आप लोग ऐसे कर सकते हैं विद इन थ्री सेकेंड। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई ट्रिक के साथ, जिसमें मैं आपको सिखाऊंगा कि कोई भी क्वेश्चन को हम थ्री सेकेंड्स के अंदर कैसे कर पाएंगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.